नमस्कार, कुमार एस्ट्रो साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रंगोली के विषय में। vastu ke anusar rangoli किस प्रकार बनाएं, और जैसा कि हर वर्ष हम सभी लोग अपने घरों में रंगोली बनाते हैं और बहुत ही अच्छी कलाकृति, बहुत ही अच्छे और बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइनों की रंग बिरंगे रंगों का प्रयोग करके हम रंगोली बनाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इस वर्ष हम vastu ke anusar rangoli बना करके, vastu ke anusar रंगों का प्रयोग करके, डिज़ाइनिंग का प्रयोग करके अपने घर के अंदर माता लक्ष्मी को प्रवेश कराएं, क्योंकि जो vastu ke anusar rangoli बनती है वह रंगोली माता लक्ष्मी को अधिक प्रिय होती है। इसमें कोई ज़्यादा बड़े बदलाव करने की आवश्यकता नहीं है। कभी आप सोच रहे हो कि vastu ke anusar rangoli बनेगी तो बहुत ज़्यादा कोई चेंजिंग करना पड़ेगा, बड़े बदलाव करने पड़ेंगे, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। छोटे-छोटी चीज़ों का प्रयोग करके, छोटी-छोटी सावधानियों को रखकर हम अपने घर के अंदर खुशियाँ ला सकते हैं और खुशियों का आगमन कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पूर्व दिशा में जिन लोगों के घर की एंट्रेंस है, तो वे अपने घर के द्वार पर जो भी रंगोली बनाते हैं उस रंगोली के अंदर ग्रीन कलर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं, इस प्रकार से ग्रीन कलर का प्रयोग करें, लाइट ग्रीन कलर, और इसके साथ-साथ इसके अंदर आप रेक्टेंगल शेप का प्रयोग करें। जिस प्रकार से मैंने इस इमेज के अंदर जो मैंने रंगोली आपको दिखाई है, इस इमेज के अंदर मैंने प्रयोग किया है, इस प्रकार से आप लाइट ग्रीन कलर और वो भी रेक्टेंगल के अंदर प्रयोग करके आप पूर्व दिशा में, इस डायरेक्शन में रंगोली बना करके माता लक्ष्मी का आगमन कर सकते हैं। इसके बाद दूसरी दिशा लेते हैं, पश्चिम की दिशा, वेस्ट डायरेक्शन। जिन लोगों के घर की मेन एंट्रेंस पश्चिम दिशा में पड़ती है, वे लोग अपने घर के मेन डोर की एंट्रेंस पर सर्किल में वाइट कलर वाले, जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे, सर्किल और सर्किल के अंदर वाइट कलर, वाइट कलर के ऊपर शुभ लाभ लिखा हुआ है। यहाँ पर आप कोई भी कलाकृति बना सकते हैं, ये आवश्यकता नहीं, आवश्यक नहीं है कि आप यहाँ पर शुभ लाभ ही लिखें, परंतु अगर आप यहाँ पर वाइट कलर या सिल्वर कलर से रिलेटेड रंगोली का प्रयोग करते हैं, रंगोली बनाते हैं, तो यह माता लक्ष्मी को अधिक प्रिय होता है। और माता लक्ष्मी पश्चिम दिशा के मकानों में या जिन मकानों की एंट्रेंस पश्चिम दिशा में होती है उनके अंदर प्रवेश कर जाती है।
अगली दिशा की बात करेंगे उत्तर दिशा के विषय में, नॉर्थ डायरेक्शन के विषय में। जिन व्यक्तियों के घर की मेन डोर की एंट्रेंस उत्तर दिशा में होती है, वे व्यक्ति अपने घर के मेन डोर की एंट्रेंस पर रंगोली के बीच में एक लहर नुमा, जिस प्रकार से पानी के अंदर लहरें होती हैं, जिसे जिग-जैग भी बोलते हैं, लहरनुमा फोम वाली रंगोली बना करके, जिस प्रकार से आप इमेज पर देख भी पा रहे हैं, और उस रंगोली के अंदर अगर आप ब्लू, ब्लैक, स्काई ब्लू और ब्लू के सभी शेड्स प्रयोग करते हैं, अधिक मात्रा में प्रयोग करते हैं, तो माता लक्ष्मी उत्तर दिशा से एंट्रेंस वाले मकानों के अंदर अधिक प्रवेश करती है और माता लक्ष्मी को इस दिशा से एंट्रेंस करना काफ़ी शुभ फलप्रदायी बताया गया है। अगली दिशा की बात करते हैं दक्षिण दिशा की। अगर आपके मकान की एंट्रेंस, मेन एंट्रेंस दक्षिण दिशा से है, साउथ डायरेक्शन से है, तो आप अपने घर के मेन डोर की एंट्रेंस पर जो भी रंगोली बनाएं, उस रंगोली के बीच में आप एक ट्रायंगल बनाएं और ट्रायंगल भी रेड कलर का बनाएं। लाल रंग का ट्रायंगल दक्षिण दिशा से एंट्रेंस वाले मकानों के लिए बहुत शुभ बताया गया है। इसके साथ साथ जिस प्रकार से आप स्क्रीन में देख भी पा रहे हैं कि रंगोली के अंदर ट्रायंगल बना हुआ है और ट्रायंगल के अंदर शुभ लाभ लिखा है। यहाँ पर आप शुभ लाभ की जगह स्वास्तिक, ओम या जो भी आपका साइन है, जो धार्मिक साइन होते हैं वो बना सकते हैं, और नहीं बनाना चाहते तो इसके अंदर भी कोई design आप बना सकते हैं। परंतु यह जो रेड कलर और ट्रायंगल बना है, यह ट्रायंगल और रेड कलर साउथ डायरेक्शन, दक्षिण दिशा की मेन एंट्रेंस वाले व्यक्तियों के लिए माता लक्ष्मी को आकर्षित करता है और माता लक्ष्मी को घर के अंदर प्रवेश कराता है। इसके बाद बात करेंगे साउथ ईस्ट डायरेक्शन के विषय में, अग्निकोण जिसे बोलते हैं। जिन व्यक्तियों के घर के मेन डोर की एंट्रेंस साउथ ईस्ट डायरेक्शन में होती है, उन व्यक्तियों को अपने घर के मेन डोर की एंट्रेंस पर जब रंगोली बनाए तो रंगोली के अंदर लाइट ग्रीन कलर का प्रयोग किया जाए। इसके साथ साथ वहाँ पर रेक्टेंगल शेप प्रयोग की जाए। जितना ज़्यादा आप रेक्टेंगल शेप प्रयोग कर सकते हैं, मैंने तो एक सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाया है कि बीच में आप एक रेक्टेंगल शेप ले सकते हैं, या आप पूरी रंगोली को ही रेक्टेंगल बना सकते हैं, या रंगोली के अंदर बीच-बीच में रेक्टेंगल शेप का प्रयोग कर सकते हैं और उसके अंदर लाइट ग्रीन कलर का प्रयोग करके आप माता लक्ष्मी को अपने घर के अंदर आकर्षित कर सकते हैं और माता लक्ष्मी का आगमन आपके घर के अंदर हो जाता है। क्योंकि ये जो डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में लाइट ग्रीन कलर और रेक्टेंगल शेप माता लक्ष्मी को अधिक प्रिय होती है। तो इस प्रकार से आप rangoli बना करके माता लक्ष्मी को अपने घर में प्रवेश कराइए। अगली दिशा लेते हैं नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन, जिसे वायव्य कोण भी बोलते हैं। अगर आपके घर की मेन डोर की एंट्रेंस नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन, हाँ नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन है, तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में आप जो rangoli बनाएं उस rangoli के अंदर गोल्ड कलर का प्रयोग अधिक मात्रा में करें। इसके साथ साथ अगर आप नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में जो rangoli बना रहे हैं उसके अंदर रेक्टेंगल शेप का प्रयोग, हाँ रेक्टेंगल नहीं सॉरी, ओवल शेप का प्रयोग करते हैं और उसके अंदर गोल्ड कलर का प्रयोग करते हैं। जिस प्रकार से मैंने स्क्रीन पर आपको दिखाया है कि एक ओवल शेप बनी है rangoli के बीच में और उसके अंदर गोल्ड कलर है और उसके ऊपर शुभ लाभ लिखा है। इसी प्रकार से आप ओवल शेप का प्रयोग करके गोल्ड कलर का अधिक मात्रा में प्रयोग करके अगर rangoli बनाते हैं तो माता लक्ष्मी का आगमन आपके घर के अंदर होता है। माता लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए ये rangoli काफ़ी प्रभावित हो जाती है। अब बात करेंगे नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन के विषय में। अगर आपके घर की मेन डोर की एंट्रेंस नॉर्थ ईस्ट में पड़ती है तो अपने मेन डोर की एंट्रेंस पर आप जिस प्रकार से स्क्रीन पर दिखाई दे रही है एक rangoli जिसके बीच में स्क्वायर येलो कलर का बॉक्स बना है, इस प्रकार से स्क्वायर और येलो कलर, इन दो कलर का अधिक मात्रा में अगर आप प्रयोग करते हैं तो यह rangoli माता लक्ष्मी को आपके घर के अंदर आकर्षित करती है और माता लक्ष्मी का प्रवेश आपके घर में हो जाता है। इसके बाद बात करेंगे साउथ वेस्ट डायरेक्शन के विषय में। अगर आपके घर की मेन डोर की एंट्रेंस साउथ वेस्ट नैऋत्य कोण में है तो आपको अपने घर के मेन डोर के एंट्रेंस पर स्क्वायर मतलब चाकोर और इसके साथ साथ पीला रंग येलो कलर प्रयोग करके rangoli का निर्माण करना चाहिए। जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं, इस प्रकार से या इससे मिलती जुलती कोई भी आप आकृति बनाएं, आकृति अपने मन से बनाएं, कॉपी ना करें। अपने मन की कोई भी आकृति जो आपकी इमेज जो आपके मन के अंदर बनी है उस इमेज को आप बनाने का प्रयास करें।
काफ़ी सुंदर इमेज बनाएंगे, परंतु उसके साथ साथ वास्तु का भी प्रयोग कर लिया जाए। येलो कलर और स्क्वायर का अगर आप प्रयोग करके रंगोली बनाते हैं तो यह रंगोली माता लक्ष्मी को आपके घर के अंदर आकर्षित करती है और माता लक्ष्मी का आगमन आपके घर के अंदर हो जाता है और आपके घर के अंदर कभी भी दरिद्रता नहीं रहती, कर्जे जैसी जो स्थिति होती है वो दूर हो जाती है, घर के अंदर सुख शांति रहती है। माता लक्ष्मी आपके कार्य, व्यवसाय, जो बिजनेस इत्यादि के अंदर आपको उन्नति प्रदान करती हैं, बच्चों की एजुकेशन अच्छी चलती है। इस प्रकार से माता लक्ष्मी की पूरी कृपा आपके ऊपर बनी रहती है। तो क्यों ना जब हम रंगोली बना ही रहे हैं तो वास्तु के सम्मत रंगोली बना करके अपने घर के अंदर माता लक्ष्मी को आकर्षित करें और माता लक्ष्मी का स्वागत करें। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बनाने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।